नमिश्कर दोस्तों आपका हमारे चैनल पर स्वागत है ब्रंदावन में एक संतु है मनसुक बाबा वो सदा चलते फिरते ठाकुजी की लिलाओं में खोई रहते थे ठाकुजी की सखा बाब से सिवा करते थे सब संतों को प्रिये थे इसलिए जहां जाते वहां परसाद की विवस्ता हो जाती और बाकी समय नाम जाप और रिला चिंतन करते रहते थे एक दिन उनके पाउं में फोड़ा हो गया असीन पीड़ा हो रही थी बहुत अपचार के बाद भी कोई अराम नहीं मिला तो एक व्यक्ति ने उस फोड़े कान मूना लेके आगरा के किसी अच्छे हस्पिताल में बेज दिया वहां के डॉक्टर ने बताया कि इस फोड़े में तो कैंसर बन गया है तुरंत इलाज करना पड़ेगा नहीं तो बाबा का बचना मुश्किल है जैसे ही ये बात बाबा को पता चली कि उनको आगरा लेके जा रहे है तो बाबा रूने लगे और बोले हम को कहीं नहीं जानो हम बरत से बाहर नहीं जाके मरना चाहते हमें यहीं छोड़ दो अपने यार के पास हम जीएंगे तो अपने यार के पास और मरेंगे तो अपनी यार की खोद में हमें नहीं करवानों इलाज और बाबा नहीं गए इलाज करवाने बाबा चले के बरसाने बहुत हसीन्य पीड़ा हो रही थी उस रात बाबा दर्दतर से कहार रहे थे इतने में क्या देखते हैं वशुवान दलारी श्री किशूरी जी अपनी अस्ते सक्यों के साथ आ रही है और बाबा जी के समय पाके ललिता सक्य से बोली अरियो ललिते ये तु मनसुखा बाबा है ना तो ललिता जी बोली हाँ श्री जी ये तु मनसुखा बाबा है और डॉक्टर ने बताया कि इनको एक कैंसर है देखो कितना दर्द से कहा रहे हैं परमद्यालू करना मैं सरकार श्री लाडली जी से उनका दर्द सहा नहीं गया और वो बोली ललिता बाबा को कोई कैंसर नहीं है ये तो एकदम स्वच्च है जब बाबा इस लीला से बाहर आए तो उन्होंने क्या देखा कि उनका दर्द एकदम समाप्त हो गया है और जांक पार जहां पतक की किसी फोड़े का निशान भी नहीं रहा देखो कैसी करना मैं सरकार श्री लाडली जी है हमारी तो दोस्तो आज की हमारी ये वीडियो यहीं तक अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रू शीर करें हम मिलेंगे ऐसी ही दूसरी वीडियो में तब तक के लिए नमिश्कार